नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई एंड फ्रेश वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो उन छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है जो यूनिवर्सिटी व कॉलेज के छात्र हैं और जो बीए के छात्र हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और उन छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है जिनका एग्जाम सेशन 2022 में यानी कि 21 और 22 के सेशन में, वो चाहे सेमेस्टर वाले छात्र हो चाहे वार्षिक वाले हों, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये वीडियो आपको ध्यान से समझना है, वीडियो को लास्ट तक देखना है, क्योंकि अगर आप ये वीडियो पूरा देखेंगे तो दो तीन नंबर आपके क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो से, ये मैं कह रहा हूँ। और साथ साथ मैं आपको ये भी जानकारी दूँ इस चैनल के माध्यम से लगभग लगभग सभी मॉडल क्वेश्चन आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, वो चाहे जो भी सब्जेक्ट हो, बस आप लोगों को थोड़ा वेट करना होगा। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीए हिंदी मॉडल क्वेश्चन के बारे में। तो चलिए बिना देरी के इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में जो क्वेश्चन होने वाले हैं वो ऑब्जेक्टिव बेस यानी कि मल्टीपल चॉइस होने वाले हैं, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि लगभग लगभग यूनिवर्सिटी में BA First Year में जो क्वेश्चन आते हैं फर्स्ट पेपर या फिर आप कह सकते हैं कुछ में सेकेंड पेपर में, ठीक है, BA First Year में फर्स्ट दो पेपर होते हैं, फर्स्ट सेकेंड, ठीक है, तो उनमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, आप सभी को मालूम ही है, ठीक है। इस बार भी पूछे जाएंगे क्योंकि यूजी ये जो नई शिक्षा नीति आई थी उसमें लिखा भी था, ठीक है। तो आप लोग को ध्यान से देखना है और एक एक क्वेश्चन समझना है, ठीक है। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन पढ़ेंगे, उसका आंसर भी हम आप लोगों को बताएंगे, ठीक है। ये ध्यान में रखिएगा, वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि कुबेरनाथ का जन्म कब हुआ था। दोस्तों ये क्वेश्चन थोड़ा टाइप करने में मिस हो गया, क्योंकि मैं आपको बता दूं अभी भी मिस हुआ, मैंने पीडीएफ बना ली थी, इसलिए मैंने सोचा अभी टाइम लगेगा, इसलिए मैंने कहा चलिए ठीक है, छात्रों को हम बता देंगे कि इस क्वेश्चन का क्या सही सही क्वेश्चन कौन सा हो जाएगा। यहाँ पर क्वेश्चन है कि कुबेरनाथ का जन्म कहाँ हुआ था, ठीक है, ये होना चाहिए था, ओके, ये कब गलती से लग गया था, ठीक है। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे महाराष्ट्र, गुजरात, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उत्तर प्रदेश, यानी कि सी नंबर, ठीक है। सी नंबर पे आप लोगों को टिक कर देना है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि कुबेरनाथ के पिता का क्या नाम था? हरिशंकर, जगत राय, बैक, श्री बैकुंठनाथ, राम सराय, राम राय, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में कुछ ना कुछ पूछ ही लिए जाते हैं कुबेरनाथ जी से संबंधित, दो तीन चार नंबर कुछ ना कुछ क्वेश्चन तो पूछे ही जाएंगे, ये कन्फर्म है, ठीक है। तो याद रखिएगा कुबेरनाथ जी के जो पिताजी थे उनका जो नाम था वो श्री बैकुंठनाथ जी था, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर सिलेक्ट करेंगे वो सी नंबर सिलेक्ट करेंगे, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुबेरनाथ का जन्म उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुआ था। अभी आपने ऊपर पढ़ा कि कुबेरनाथ जी का जन्म कहाँ पर हुआ था, तो वो आपने पढ़ा उसका आंसर उत्तर प्रदेश में, लेकिन अब पूछ रहा है कि किस जिले में हुआ था। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों बी नंबर, यानी कि गाजीपुर में कुबेरनाथ जी का जन्म हुआ था, ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुबेरनाथ की माता का क्या नाम था? अंजनी, लीला देवी, लक्ष्मी देवी, राम देवी। तो जो कुबेरनाथ जी ठीक है थे, उनकी जो माता थी उनका जो नाम था वो था लक्ष्मी देवी, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर सिलेक्ट करेंगे दोस्तों वो हम करेंगे चार नंबर, ठीक है। कौन सा, सॉरी सी नंबर पे लक्ष्मी देवी है, इसलिए सिलेक्ट करेंगे सी नंबर, ओके।
चलिए हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुबेरनाथ का जन्म कब हुआ था? अब ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि कब हुआ था, किस सन में हुआ था। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे अठारह सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ तैंतीस और नेक्स्ट ऑप्शन है कि 1927 में। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा 1933, यानी कि सी नंबर। कुबेरनाथ का जन्म सन 1933 में हुआ था, ठीक है, इसलिए राइट आंसर सी हो जाएगा। ये का हट जाएगा, ठीक, गलती से टाइप हो गया है। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि कुबेरनाथ राय किस वर्ग के निबंधकार थे? ऐसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो जैसे कि इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन भी इसमें बनता है कि कुबेरनाथ जी, ठीक है, या क्वेश्चन इस तरह बनेगा कि निम्नलिखित में से कौन निबंधकार है, तो उसमें ऑप्शन मिल जाएंगे तो वहाँ पर कुबेरनाथ रहेगा, तो आप लोग को कुबेरनाथ ही सिलेक्ट करना होगा, ठीक है, क्योंकि कुबेरनाथ जी एक निबंधकार है, ये ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन थोड़ा बदल के आ सकते हैं, यानी कि थोड़ा अदल बदल अदला बदली हो सकती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यंग्यपूर्ण, भेदमूलक, ललित, इनमें से कोई नहीं। तो कुबेरनाथ राय जी जो हैं वो निबंधकार थे, वो वर्ग का जो नाम है वो है ललित, ठीक है, कुबेरनाथ जी ललित निबंधकार थे वर्ग के, ठीक है, ललित वर्ग के निबंधकार थे। सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि अन्न अन्नपूर्णा किसका किसका निबंध है, ठीक है, अन्नपूर्णा जैनेन्द्र का, अज्ञेय का, कुबेरनाथ का और केशवदास का। तो जो अन्नपूर्णा निबंध है वो कुबेरनाथ राय जी का, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ध्यान में रखिएगा। अन्नपूर्णा निबंध श्री कुबेरनाथ जी का ही निबंध है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भगवान बुद्ध से किसने प्रश्न किया था? अजातशत्रु ने, स्कंद गुप्त ने, रामगुप्त में, इनमें से कोई नहीं। ये क्वेश्चन है जो कुबेरनाथ राय जी हैं उनका जो पाठ है, यानी जो पाठ्यक्रम है, जिन्होंने रचना रची है, उसमें से लिया गया है, ठीक है। तो ये मत सोचिएगा कि इसमें स्कंद गुप्त और रामगुप्त कहाँ से आ गए। तो भगवान बुद्ध से जो सबसे पहले प्रश्न किया था, ठीक है, वो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर क्वेश्चन का हो जाएगा वो हो जाएगा आजाद, ठीक है, अजात शत्रु। भगवान बुद्ध जी से अजात शत्रु ने सबसे पहले प्रश्न किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ठीक है, प्रिया नीलकंठी, ठीक है, कंथी का रचना काल क्या है, यानी कि जो प्रिय नीलकंठी एक रचना है उस किस सन में रची गई थी या उस जिस सन में उसकी रचना हुई थी उसका क्या नाम है उस सन का। तो ऑप्शन आपको मिल जाएगा उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ पैंसठ और उन्नीस सौ पाँच। तो इन ऑप्शनों में से जो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा उन्नीस सौ अड़सठ, यानी कि ए नंबर, प्रिया नीलकंठी की रचना सन उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि रस आखेटक किसकी कृति है? ठीक है, रस आखेटक किसकी रचना है? तो आपको लोगों को मिल जाएगा ऑप्शन नरेंद्र की, निराला की, भूषण की और लास्ट ऑप्शन है कुबेरनाथ की। तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा रस आखेटक जो है वो कुबेरनाथ जी की रचना है, इसलिए राइट आंसर डी। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि गंध मदन, ठीक है, गंध मादन की रचना किस वर्ष हुई? 1955 में, 1972 में, 1960 में, 1980 में। तो ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। तो जो ग्यारह नंबर क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा 1972, यानी कि बी नंबर, याद रखिएगा बी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साहित्यकार की भूमिका जीवन किससे जुड़ी होती है? बोध से, अमृत से, विष से, तनाव से। तो जो साहित्यकार की भूमिका है, ठीक है, भूमिका जीवन जो है वो जो जुड़ी होती है उसका नाम है, क्या नाम है? आप लोग ऑप्शन मिल गए हैं, इनमें से गेस करिए कौन सा राइट आंसर होगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अमृत से, ठीक है, अमृत से जुड़ी होती है। राइट आंसर बी पे क्लिक करेंगे। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि मराल उन्नीस सौ तिरानवे किसका निबंध है? एक निबंध है जिसका नाम है मराल उन्नीस सौ तिरानवे, ठीक है। राम कुमार वर्मा का, मोहन राकेश का, कुबेरनाथ राय का, मोहन राकेश का। तो ध्यान में रखिएगा यहाँ पर तो इंडिविजुअली हम बात कर रहे हैं कुबेरनाथ जी के बारे में। हालांकि जब आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, यानी कि जब क्वेश्चन पेपर मिलेगा तो उसमें मिक्स्ड क्वेश्चन होंगे, वहाँ पर इंडिविजुअली नहीं, बहुत सारे कभी के अलग अलग क्वेश्चन होंगे, तो ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, कुबेरनाथ राय जी। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, यानी कि अगला क्वेश्चन कौन सा है? लिखा है कि आगम की नाव किसका निबंध है? आपको ऑप्शन मिल गए हैं यशपाल उपेंद्र नाथ और कुबेरनाथ सोहनलाल। राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। आगम की नाव निबंध है वो कुबेरनाथ जी का है, याद रखिएगा, आगम की नाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोलाहल और क्रोध की प्रोचना इन दोनों के साथ जुड़ती है, इसमें तीसरी बात क्या है? जो कोलाहल और क्रोध की परोचना इन दोनों के शब्द से जुड़ती है, इसमें तीसरी बात क्या है? हास्य, संगठन, व्यंग, शब्द, व्यभिचार। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि पंद्रह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा शब्द व्यभिचार, ठीक है। क्लिक करेंगे शब्द व्यभिचार पे। अगला क्वेश्चन है, यानी कि नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कुबेरनाथ राय का प्रथम निबंध संग्रह कौन सा है? आपको ऑप्शन मिल गए हैं बेला, अर्चना, अड़िम, प्रि, प्रिया नीलकंठी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि कुबेरनाथ का प्रथम निबंध संग्रह जो है उसका जो नाम है, यानी कि इन ऑप्शनों में से राइट आंसर हो जाएगा, सोलह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, प्रिया नीलकंठी, याद रखिएगा, ठीक है, प्रिया नीलकंठी डी नंबर। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि रस आखेटक की रचना किस वर्ष हुई थी? आपको ऑप्शन मिल जाएंगे 1990, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ छियासी और लास्ट ऑप्शन उन्नीस सौ अड़सठ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि सत्रह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सत्तर, ठीक है, बी नंबर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से निषाद बांसुरी उन्नीस सौ चौहत्तर किसका निबंध है? कुबेरनाथ का, प्रसाद का, हजारी प्रसाद का, रामचंद्र शुक्ल जी का। तो इन क्वेश्चनों में से राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, याद रखिएगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन है कि मुझे अफसोस है कि मई आप, सॉरी इसमें क्वेश्चन थोड़ा टाइप करने में मिस हुआ है, लिखा है कि होना चाहिए, ये होना चाहिए था कि मुझे अफसोस है कि मैं आपके सामने कोई क्रांतिकारी बात नहीं कह पा रहा हूँ, या पीड़ा किसकी थी, सज्जन की, दुर्जन की, श्रोता की, लेखक की। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस नंबर की, वो हो जाएगा लेखक की, ठीक है, याद रखिएगा लेखक की। ये जो शब्दार्थ या फिर आप कह सकते हैं जो सेंटेंस बना है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लेखक की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुबेरनाथ राय का निधन या फिर इनका देहांत किस सन में हुआ था? तो आपको ऑप्शन मिल जाएंगे उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ अट्ठानवे, दो हज़ार, उन्नीस सौ छियानवे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कुबेरनाथ जी का जो देहांत है, निधन है, वो सन उन्नीस सौ छियानबे ईस्वी में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाए, डी नंबर हो जाएगा। यानी कि निबंधकार, प्रमुख प्रमुख निबंधकार श्री कुबेरनाथ जी जो हैं, उनका जो निधन सन उन्नीस सौ छियानबे में हो गया था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है, याद में रखिएगा। ओके, तो आज की इस वीडियो में कुबेरनाथ जी से जो टॉप लेवल के क्वेश्चन थे, इंपॉर्टेंट थे मुझे लगा, वो कुबेरनाथ जी से मैं कुबेरनाथ जी से रिलेटेड क्वेश्चन आपको बताएं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो लाइक करिएगा। और भी क्वेश्चन हम आपको प्रोवाइड करेंगे अलग अलग लेखकों की, उसके लिए आपको कमेंट करना होगा और बहुत सारे क्वेश्चन भी आप लोग पूछ सकते हैं कमेंट करके, उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।